आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे दोस्तों, tiktok Hong Kong को छोड़ के जा रहा है। भारत को तो भारत से तो खैर निकाल दिया गया, अब Hong Kong को छोड़ रहा है क्योंकि china ने अपना नया Security Law जो है उसको इनैक्ट कर दिया है। तो हम जानेंगे पूरे इशू को। ये इंडियन एक्सप्रेस की बहुत अच्छी खबर है। वैसे बहुत सारे मीडिया आउटलेट्स, बीबीसी हो गया, सीएनएन हो गया, ये सब ने कवर किए। तो हम देखेंगे क्या इशू है। सेडर्स को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह आप लेक्चर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, उसके लिए आपको StudyIQ का ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा, वहां से आप इसको अवेल कर सकते हैं। साथ ही साथ ट्विटर पे मैं आ गया हूँ, ये रही मेरी आईडी। अब आप ये देख लीजिए Hong Kong, ठीक है, ये जो Hong Kong है ये china के बिल्कुल नीचे है, छोटा सा ही आइलैंड है, china बहुत बड़ा है, लेकिन इसको वन china टू सिस्टम कहते हैं, ठीक है। मतलब Hong Kong और china में दो अलग अलग सिस्टम है। यहाँ पे भले ही Hong Kong जो है वो china के पास है, वो भी 2047 तक 50 साल का बेसिकली एग्रीमेंट है, लेकिन जो सिस्टम है, जो ऑटोनॉमी, वो पूरी Hong Kong की है। Hong Kong को पूरी ऑटोनॉमी दी गई है। यहाँ पे आपको डेमोक्रेसी देखने को मिलेगी। और ये बड़ा अजीब है कि china में कम्युनिज्म है और Hong Kong में कैपिटलिस्टिक पॉलिसी है। यहाँ पे बहुत ज्यादा डेमोक्रेसी है, ठीक है। यहाँ पे प्रेस फ्रीडम है, यहाँ पे काफी इंडिपेंडेंस है, ठीक है। Hong Kong अपने तरीके से सब कुछ कर सकता है। यहाँ पे प्रेस की सेंसरशिप नहीं है, प्रेस अपने हिसाब से यहाँ पे काम करता है। तो बेसिकली Hong Kong में बहुत सारी फ्रीडम है, लोग यहाँ पे स्वायत्तता एंजॉय करते हैं। लेकिन china को अब डेफिनेटली ये पसंद नहीं है। अब ये दोस्तों शुरू हुआ था पिछले साल, आपको याद होगा कि china ने बड़ा कंट्रोवर्शियल लॉ जब लेके आए थे कि Hong Kong में कोई भी अगर क्राइम करेगा तो उसको china में हम जाके सजा दे देंगे, china में उसको एक्स्ट्राडाइट करके china में उसके ऊपर मुकदमा चलाएंगे। तो यहां पे इस कानून के खिलाफ प्रोटेस्ट हुए और उसमें वो बहुत टाइम तक चले और काफी हिंसक झड़पें भी हुई। वैसे तो ये पूरा का पूरा प्रोटेस्ट जो था वो पीसफुल था। तब china को लगा यार ये तो गड़बड़ है, ठीक है, ये लोग तो प्रोटेस्ट पे प्रोटेस्ट करते जा रहे हैं, अब ऐसे तो चलेगा नहीं। और यहाँ के लोग हैं बड़े पढ़े लिखे, ठीक है, ये कैपिटलिस्टिक मॉडल है, बहुत पढ़े लिखे लोग हैं, फ्रीडम है, डरते तो है नहीं किसी से। देखिए एक्चुअली, चलिए अच्छा मैंने हिस्ट्री नहीं बताई थोड़ी, मैं बता देता हूं। ये ब्रिटिश के अंदर था, ठीक है, ब्रिटिश Hong Kong को पूरा कंट्रोल करता था। ओपियम वॉर के बाद 1860 के बाद ये सब ब्रिटिश के पास आ गया था, ठीक है। और उसके बाद 1997 तक ये ब्रिटिश के पास था, फिर china को ब्रिटिश ने ट्रांसफर कर दिया। लेकिन 2047 तक यहां पे Hong Kong का बेसिक लॉ चलेगा, जो Hong Kong का कानून है ना, यहां पे पूरी फ्रीडम जो है बेसिकली 2047 तक ये एग्रीमेंट है एक तरीके से कि Hong Kong में जो कानून चलता आ रहा है वही चलेगा, उसके बाद फिर देखेंगे, ठीक है। अब यहां पे क्योंकि china ये बिल्कुल नहीं चाहता, china का पार्ट है और china जब से शी जिनपिंग आए उसकी वैसे ही एग्रेसिव पॉलिसी है। तो china यहां पे, china जब प्रोटेस्ट हुए पिछले साल, तो china ने सोचा कि यार ऐसे नहीं चलेगा, कानूनी रास्ता निकालना पड़ेगा। तो china ने कानूनी रास्ता बिल्कुल निकाल लिया और 30 जून को china ने कानून पारित कर दिया जिसका नाम है बहुत ही लंबा चौड़ा, मुझे तो शायद नाम भी नहीं याद है, the law of people Republic of China on national security in the special administrative region, कुछ इतना बड़ा नाम है, इसके तीन चार वर्ड और है, ठीक है, और ऐड कर दिए थे तीन चार वर्ड, तो इतना बड़ा ये कानून है। बेसिकली ये china का नया Security Law है, नेशनल Security Law. मैं आपको पूरा बैकग्राउंड बता रहा हूं कि tiktok एक्चुअली छोड़ क्यों रहा है। तो ये china का नया लॉ है। अब इस, इस नए लॉ में क्या है, देखिए, अगर इस नए लॉ की बात करें तो china का जो बेसिक लॉ है, सॉरी Hong Kong का जो बेसिक लॉ है वो दो हज़ार सैंतालीस में एक्सपायर हो गया, ठीक है, लेकिन china अभी ही Hong Kong को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है। अब यहां पे इस लॉ में अगर आप चार चीजें हैं, चार चीजें हैं। पहली है अगर आप सेसेशन, सेसेशन मतलब breaking away from any country, यही होता है ना सेसेशन, सिसीड करना। अगर आप देश से अलग होने की बात करते हो। सेकंड है सबवर्जन, अगर आप कोई भी अथॉरिटी है जो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर है, मतलब जो china के अंडर है, उसको चैलेंज करते हो, उसके खिलाफ प्रदर्शन करते हो। तीसरा है टेररिज्म, अगर आप हिंसा करते हो, ठीक है, अगर आप इंटिमिडेट करते हो, अगर आप तोड़फोड़ करते हो, तब china जो है वो कार्रवाई करेगा। और चौथा है कोल्यूजन, मतलब अगर आप हेल्प लेते हो एक्सटर्नल फोर्स से या उनकी हेल्प करते हो, ठीक है ना। यहां पे दोस्तों अगर ये चार ऐसे पॉइंट हैं, मतलब इस लॉ के तहत ये चार ऐसे प्रोविजन है जिसमें पता है क्या होगा, उम्र कैद की सजा होगी। अगर आप सेसेशन, सबवर्जन, टेररिज्म और कोल्यूजन में लिप्त पाए गए, अगर ये पता चल गया कि आप ये चारों में से कोई एक अगर आप इसमें आपके ऊपर लागू होता है तो आपको जीवन भर के लिए जेल में डाल दिया जाएगा, लाइफ इंप्रिजनमेंट होगा, ठीक है। तो एक तरीके से Hong Kong की जो ऑटोनॉमी है उसको छीन लिया है यहां पे, ठीक है, china ने। अब जैसे ही ये लागू हुआ, ये नेशनल लॉ लागू हुआ, तुरंत प्रोटेस्ट शुरू हो गए। अभी पिछले हफ्ते काफी प्रोटेस्ट हुए Hong Kong में, लेकिन अब अमेरिका में का भी मूड खराब हो गया, ठीक है। अमेरिका ने भी Hong Kong से अपना स्पेशल स्टेटस छीन लिया, क्योंकि अब वो china के अंडर आ गया ना। Hong Kong प्रैक्टिकली एक तरीके से china के अंडर आ गया, क्योंकि अब Hong Kong में बेसिकली उनकी फ्रीडम और डेमोक्रेसी छीन ली गई है, ठीक है। अब Hong Kong की डेमोक्रेसी आज से थोड़ी ना, डेढ़ सौ सालों से है, और एकदम से Hong Kong की डेमोक्रेसी छीन ली गई है। तो इसीलिए अमेरिका ने भी स्पेशल स्टेटस छीन लिया जो Hong Kong को मिला करता था, ठीक है। साथ ही साथ जैसे ही प्रोटेस्ट हुए, अब अभी मैंने आपको क्या बताया था, तीसरा टेररिज्म, एक तरीके से प्रोटेस्ट भी आप नहीं कर सकते। बहुत सारे प्रोटेस्टर्स को अरेस्ट कर लिया गया। बहुत सारे प्रोटेस्टर को, जो पार्टी थी यहाँ पे जो प्रोटेस्ट कर रहे थे इस लॉ के तहत, उन सबको जेल में डाल दिया गया उठा के। पिछले साल ऐसा नहीं था, पिछले साल आपने देखा बहुत अच्छे से प्रोटेस्ट हुए थे Hong Kong में, बड़े कंट्रोल्ड प्रोटेस्ट थे। वो फेमस तस्वीर सबको याद है जब प्रोटेस्ट चल रहे थे और एंबुलेंस आ रही थी, सबने एंबुलेंस को रास्ता दे दिया, ठीक है ना। बहुत ही इंटेलेक्चुअल तरीके से प्रोटेस्ट हुए थे, लेकिन अब प्रोटेस्ट नहीं हो सकता। तो ये Security Law है Hong Kong का। आप इसमें बोलेंगे कि सर इसमें tiktok का क्या लेना देना। देखिए, जब से tiktok के जो सीईओ हैं केविन मेयर को बनाया गया है, ये पहले डिज्नी के, डिज्नी में, अ, काम करते थे, ये डिज्नी के सीईओ थे। तो तब जो है, तब से जो है वो tiktok जो है वहां पे थोड़ी इंडिपेंडेंस देखने को मिल रही है। tiktok वैसे ही बोल रहा है कि हमारे जो सर्वर्स है वो china के बाहर है, हमने china में नहीं लगा रखे हैं, लेकिन हमेशा से सिक्योरिटी कंसर्न्स उठे हैं। अभी आपने देखा कि भारत ने 59 चाइनीज ऐप्स को बैन कर दिया, ठीक है, उसमें tiktok सबसे, क्योंकि भारत में सबसे ज्यादा यूज tiktok होता है, ठीक है, 16-17 करोड़ यूजर्स है, एक्टिव यूजर्स है जो tiktok यूज करते हैं, समझ रहे हैं। तो अगर हम बात करते हैं तो भारत ने भी बैन किया, ठीक है, tiktok को बैन किया, लेकिन tiktok अब Hong Kong इसलिए छोड़ रहा है क्योंकि इस लॉ के तहत जो ये कंपनीज हैं, tiktok है, गूगल है, फेसबुक है, ट्विटर है, ये जितनी भी इंटरनेट कंपनीज है ना, इनको वो कंटेंट बिल्कुल बंद करना पड़ेगा जो कि नेशनल सिक्योरिटी के लिए डेंजरस है। और ये कैसे होगा? डेटा शेयर करो, यानी कि जो यूजर डेटा है, जो बाहर के जो यूजर, जैसे मैं tiktok यूज कर रहा हूं, ठीक है, मेरा डेटा है, ठीक है, अब china को लगा कि ये हमारी सिक्योरिटी के लिए डेंजरस है, तो china क्या करेगा, उस डेटा को ले लेगा। यानी कि यूजर डेटा को लेने की यहां पे china के पास अब ताकत आ गई है। तो tiktok को यह लग रहा है कि यह बिल्कुल गलत है, ठीक है, ऐसा नहीं होना चाहिए, तो इसीलिए tiktok अब Hong Kong को छोड़ रहा है, क्योंकि Hong Kong ने अपने आजादी दे दी है। यहां पे दोस्तों डेटा की सिक्योरिटी कॉम्प्रोमाइज हो गई ना, china सिक्योरिटी जो डेटा है वो आसानी से अब यूज कर सकता है, आसानी से ले सकता है, उसको कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। अभी हालांकि गूगल, फेसबुक, ट्विटर, ये तो tiktok अभी जा रहा है Hong Kong छोड़ के, लेकिन गूगल, फेसबुक, ट्विटर और बाकी जो कंपनीज हैं उन्होंने अभी वेट एंड वॉच पॉलिसी अपनाई है कि अभी वो देखेंगे। लेकिन दोस्तों ये इनके लिए बहुत अच्छी बात नहीं है, क्योंकि ये सब अमेरिकन कंपनीज हैं और अमेरिका में china को लेकर वैसे ही बहुत ज्यादा गुस्सा है, ठीक है ना। और ऊपर से Hong Kong में बहुत सारे एम्प्लॉय काम करते हैं, जैसे फेसबुक के, ट्विटर के, जैसे tiktok के बहुत सारे एम्प्लॉय काम करते हैं। अब यहां पे दोस्तों ऐसा है कि अगर आपने ये नहीं किया, ये जो ऑनलाइन कंटेंट है जो नेशनल सिक्योरिटी के लिए डेंजरस है, अगर इसको हटाया नहीं या फिर सस्पेंड नहीं किया तो एक साल का, एक साल की सजा और सत्तानवे लाख रुपए तक का फाइन। अगर इंडियन करेंसी में देखें वैसे एक लाख ये Hong Kong डॉलर है, सत्तानवे लाख रुपए तक का फाइन आपको देना पड़ सकता है। ठीक है, अब इतना फाइन कौन देगा? और यहां पे जो एम्प्लॉय काम कर रहे हैं उनको भी अरेस्ट किया जा सकता है, उनको भी जेल में डाला जा सकता है। तो बेसिकली यहां पे जो डेटा है वो कॉम्प्रोमाइज हो चुका है। ठीक है, china अगर चाहे, अभी इस लॉ के तहत अगर china चाहे तो डेटा को ले सकता है। ठीक है, तो इसीलिए tiktok ने tiktok ने यह फैसला किया अब हम Hong Kong को छोड़ देंगे। ठीक है, अब वैसे तो tiktok की जो पेरेंट कंपनी है बाइट डांस, ठीक है, इसी ने ही tiktok को बनाया और ये china में tiktok का चाइनीज वर्जन है। tiktok का चाइनीज वर्जन को डोविन कहते हैं और china में डोविन बहुत ज्यादा चलता है। ठीक है, तो ये तो यूज करेंगे। अब ये जो ऐप्स है ना, जैसे फेसबुक, गूगल, tiktok, ये Hong Kong के मार्केट में बहुत ज्यादा पॉपुलर है। ठीक है, काफी पॉपुलर है, लेकिन अभी तो tiktok ने ये फैसला लिया है। बाकी अभी फेसबुक, गूगल ये अभी वेट एंड वॉच पॉलिसी पे है कि अभी हम देखते हैं आगे क्या होता है। हालांकि फेसबुक, गूगल ने कहीं ना कहीं ये बता ही दिया है कि अगर ऐसा ही रहा तो हम भी छोड़ देंगे, समझ रहे हैं। अब tiktok के कितने यूजर्स हैं? देखिए, अगर Hong Kong की बात करें तो 70 लाख तो Hong Kong की पॉपुलेशन है और tiktok के ये 1.5 लाख एक्टिव यूजर्स हैं। आप देख रहे हैं ये 1.5 लाख एक्टिव यूजर्स हैं। देखिए एक्चुअली क्या है कि अभी तक tiktok ये कह रहा था कि जो हमारी कंपनी है, ऐसा कोई भी china का लॉ नहीं है, कोई भी कानून नहीं है जो हमारी कंपनी को कंट्रोल करता है। हालांकि china के जितने ऐप हैं उसमें ये तो डर रहता ही है कि जो डेटा है वो कॉम्प्रोमाइज हो रहा है, इनकी सरकार जो है वो लगातार डेटा पे निगरानी रख रही है, लेकिन अभी ऑफिशियल हो गया है। tiktok हमेशा बोल, बोलता रहता है कि जो सेंटर्स हैं, जो हमारे सर्वर्स हैं, वो आउटसाइड दी china है, वो china में है ही नहीं। ठीक है, तो जो डेटा है वो china के बाहर स्टोर होता है। लेकिन ये जो लॉ आया है इसमें जितने भी फॉरेन ऐप्स हैं, ठीक है, या जो भी ऐप है, जो इंटरनेट कंपनीज हैं, अब उन पे शिकंजा कस जाएगा कि अगर कोई भी ऐसी चीज जो उनके देश के खिलाफ जा रही है तो china अब कार्रवाई कर सकता है। तो एम्प्लॉय भी डरे हुए हैं कि बिना बात के हमको उठा के जेल में डाल दिया जाएगा। ठीक है, तो इसीलिए tiktok ने ये प्रिवेंटिव मेजर है कि छोड़ दो, इससे पहले कुछ गड़बड़ हो Hong Kong को ही छोड़ दो। ठीक है ना, तो अब आगे देखेंगे दोस्तों क्या होता है। फिलहाल ये लेक्चर था, आई होप आपको पसंद आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing.